क्या इच्छाधारी नाग होते हैं? जानिए इस सच को भारत में नागों की सबसे ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं प्राचीन काल से लोकमानस में ये प्रचलित है कि एक एसा नाग होता है जो की इच्छधरी होता है अर्थात जो किसी का भी रूप धारन कर सकता है हिंदु धर्म में नाग पुजा का प्रचलन प्राचीन काल से ही रहा है हिंदु पुरानेक ग्रन्तों, किस्तों, कहानियों आधी में कई तरह के नागों के बारे में उल्लेक मिलता है हिंदु पुरानेक कथाओं में यह एक एसी कोब्रा जाती का नाग होता है जो सो वर्षित की उम्र पूर्ण करने के बाद रूप बदलने की ख्षमता प्राप्त कर लेता है और फिर वह सेकड़ो वर्षो तक जिवित रहता है ऐसी की वदंती भी है कि नागों में कुछ ऐसे नाग भी होते हैं जो सभी तरह का ज्यान रखते हैं जिस तरह इंसानों में सिद्ध संत होते हैं उसी तरह नागों में सिद्ध नाग होते हैं जो किसी के भी शरीर का इस्तमाल करके इंसानों का भला करते हैं भारत के बहुत से ग्रामन चेत्रों में कुछ विशेश लोगों के शरीर में नाग देवता सवारी के उप में आते हैं और देश भर में नागों के कई मंदिर हैं माना जाता है कि इच्छादरी नाग के पास एक मनी भी होती है हिंदू पुराणिक मान्यता के अनुसार मनुष्य और चोराश लाक योनियों के जीवों में कुछ ऐसे जीव होते हैं जो की रहस्यमई है उन में से एक नाग भी है प्राचिन काल में 30 से 40 फूर तक के नाग होते थे स्रीक्रेशन ने जिस नाग हगासुर को मारा था वह करीब इतना ही बड़ा था पुराणिक ग्रंतों में नाग वन्स और नाग कन्याओं का जिक्र भी मिलता है महा भारत में उल्लेखी थे कि पांडु पुत्र अरजुन ने नाग कन्या उलिकी से विवा किया था भीम के पुत्र गटोतकच का वियोहा भी एक नाग कन्या से ही हुआ था जिसका नाम एहिलवती था और जिसका पुत्र वीर योधा बरवरिक था लेकिन ये नाग कन्या इच्छाधारी नहीं थी विज्ञान और सर्प विशशक्य बानते हैं कि इच्छाधरी नागिन का चरित्र पूरी तरह से कालपनिक है हाला कि विज्ञानिक यह तो कहते हैं कि नाग विश्व का सबसे रहस्यमई प्राणी है यह कोई नहीं जानता है कि पिछा दर्य नाग होते भी हैं या कि यह एक कपूल कलपना है